आज में आपको देखाने माला हूँ पॉफ पैनल हाउट्स पॉफ यू एफ इसका मतलब उसका जो फिल फर्म है में जो बोड बनता है वह बौर में यहाऊस बनता है और देखकेटे हैं यहां है पर छी फालग का यह ब्लस वाल और रहा है यह लग्वक्ख 200 आदमी के लिए बन रहा हीए लेवर पलोनी बन राहтесь तो जो ऑन यह जो जो अ कि जबन रहा है इसको टिफ से पे खेंपा क्यों ना सब्सक्राट्ड। sebelum serious she learned.raislaw thirtan के बना. लेवल प्लीन्स के बाद देख सकते हैं यहां पर प्लीन्स होने के बाद कि यह एंकर बॉल्ट होता है वह फिक्स करके हमको छोड़ देना होता है उसके उपर हमारा प्लीन्स का जो इसके बाद उनका जो स्ट्रक्चर है इसलिए वह और्टापड़ा है और क्लाइंट अभी हमको यह ब्लोग को देने के लिए करें तो इसको हम कंप्लीट करने के लिए में फोर्स को इधर डाइवर्ट करके रखें और दुसरा जो हमारा फाउंडेशन का काम है वह फाउंडेशन का काम भी हमारा भी कॉंटिनीव चल रहा है यहां पर हमारा PCC और दिक वर्क जल रहा है और यहां पर हमारा तो प्लिंट लेवल का जो PCC चल रहा है अब देख सकते हैं हम उपर चल के दिखते हैं पहले नीचे बाला फ्लोड देख लेते हैं कि यहां पर हमारा इंस्टलेशन चल रहा है लग हो कि हम पर कम्प्लिट हो रहा है यह लेटिकल का भी चल रहा है और मेट्रियल भी यह उसके डिजान के साब से आ गया है और यहां पर जो डोर है उंडो है आप देख सके में पुरा पुरा लाइट वेट है क्योंकि पॉप पैनल जो फॉर्म में बनता है जैसे कि आपको यहां पर देखा रहा हूं इसका जो वाल का जो थिकनेस है जो वाल का थिकनेस है आप देख सकते हैं यह 50 mm का है जो इसका यह फाइदा है फ्रेंस यह हीट को अब्जब करता है है साउंड को भी इंसलेट करता है हीट को भी इंसलेट करता है अब देख सकते हैं इसका तो थिकनेस है यह 50 mm का है और यह जो आउटर का भी लगा है यह है सब्सक्राइब करते हैं यह 50 mm का है और यह यहां पर हमारे प्रेंस सेम एलेटिकल का काम ही चल रहा है और अब देख सकते हैं उसका पीसे सी कम्प्रीट हो गया है ज़स्ट हम को यहां पर जाने आने के लिए रास्ता बनाना है कि अब करेंस यह हमारा जी प्लॉस जो वान है इसका सेकेंड फ्लोर फ्लोर है पहला जो था ग्राउंड फ्लोर था कि यहां पर आप देख सकते हैं यहां पर भी एलेक्ट्रिकल का काम अधापड़ा है चल रहा है यह जो आप देख से यह है कि 35 mm का जो डोर का जो ठीकने से यह जो सीट है कि मैं का और उसका जैसे कि मैं आपको बोला यह जो ठीक हर्ट चीज बनके आ जाता है यहां पर उली फिक्स करना होता है यह फूंडो का डोर का सब चीज हमारा बन के आ जाता है जैसे कि हमारा जो मेटियर आप देख सकते हैं हां पर आके डंपिंग हुआ है यहां पर फेनल बोड का और यहां पर हमारा जो अंगूइंग वर्क चल रहा है इधर एक ब्लॉक दूसरा साइट में भी एक ब्लॉक हम क्वेस्टन हुआ है और यहां पर भी फ्रेंड्स आप देख सकते हैं यह जो ब्लॉक है हमारा अभी जो स्ट्रक्चरल इरेक्शन हुआ है वह अभी आधा ही हुआ है और दूसरा ब्लॉक उधर साइड में है उसका बीम का रेन्फोस्मेंट बंद हुआ है उसका कास्टिंग होगा बाद में और यहां पर भी तो हमारा पीसी सी चल रहा है कि यह पात हुई है इस रूम के लिए यहां पर दूसरा दूसरा काम भी चल रहा है जैसे कि पैनल फिक्सिंग और यहां पर हमारा स्टेश्ट भी फिक्सिंग चल रहा है कि यहां पर उंडो पैनल फिक्सिंग चल रहा है फ्रेंस जैसे कि यह उंडो का ग्रील हो गया यह पर पैनल बन रहा है डाइवर्ट रहा है हमारा दोनों साइड में से स्टेर्केस हैं यह रेडियर जो होगा है कि अभी स्टेर्केस का इरेक्शन सल रहा है कि दूसरा एक ब्लग हमारा बुदर चल बहा है फ्रेंट्स हुआ कि यहां पर जो विंडोस पैनल उसका हर्सीज प्लांट में वह कंपनी बना कि यहां पर बैसता है हुकर जो एक फ्रेंट्स फ्लोर है फ्रस्ट फ्लोर के आपर चल रहे हैं यह वारा अज-बेश्ट का सीट है यह तक अप बहुत मजबूत होता है इसलिए उसको फ्लोर में वैजाए यह बहुत मुझूरू यह तूटे का नहीं इतना आसान से तेंट्स आज का वीडियो में इतना ही है मिलते हैं नेक्स वीडियो में कुछ नया लेके